हेलो दोस्तों, S.k Electronics को आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे, भगवान आप सभी को खुश रखे। दोस्तों देखिए, ये यूनिवर्सल के मेरे पास led tv आया Repair होने के लिए, ठीक है। इसमें जो समस्या है, इसमें चार कलर एक साथ आ रहे हैं। मतलब देखना, अभी मैं आपको चला के दिखाऊंगा। एक मैं आपसे अनुरोध है कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखा करो। मैं एकदम जेन्युइन सॉल्यूशन बता दूँ, जो रियल होता है वही बताते हैं। अब हम मैं इसकी मेन लीड लगाता हूँ, मैं दिखाता हूँ, क्योंकि दोस्तों हमारी जो है ना इलेक्ट्रॉनिक शॉप है, हम जो दिखाएंगे रियल दिखाएंगे, हमें कोई इधर उधर जाके वीडियो बनाने का शौक नहीं है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखा करो। और दोस्तों हम Repair करके दिखाते हैं, बहुत से बहुत से इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन ही देते रहते हैं बस। तो यही हमारे खास बात चैनल की। अब दोस्तों इसे मैं ऑन करता हूँ, स्टैंड वाले से रिलीज़ करता हूँ, मैं दिखाता हूँ। पावर वाले से थोड़ा सा टाइट दब रहा है, देखिए देखिए इस तरह की समस्या, चार कलर आए, फिर वाइट आए और फिर इस तरह से। दोस्तों मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, काफ़ी मन में आप अभी ये सोच रहे होंगे जो led tv मैकेनिक होंगे कि इसमें बर्निंग मोड लगा है, तो ऐसा नहीं सोचिएगा, क्योंकि बर्निंग मोड में क्या होता है, सिंगल कलर आता है। अगर एक बार में पूरी पे ब्लू आएगा, एक बार में पूरी पे रेड आएगा, एक बार में पूरी पे ग्रीन आएगा, वो होता है बर्निंग मोड। तो ये हमारे जो स्क्रीन बार पे ये कलर दिख रहे हैं चार पट्टी, तो दोस्तों किस वजह से आई है इसमें जो ऐसी समस्या आ रही है, तो यही दोस्तों हम बताएंगे, एक एक चीज़ चेक करके बताएंगे आपको दोस्तों क्या चीज़ चेक करनी है क्या नहीं। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहना। हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब अभी करो, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिसने नहीं कर रखा हो अभी कर लो। देखिए मैं बंद करके दोबारा चालू करके दिखाता हूँ। इस तरह से वाइट आती है, फिर ये कलर आते हैं, फिर वाइट आती है, फिर ये कलर आते हैं, इस तरह से हो जाता है। चलो मैं आपका एक डाउट भी क्लियर कर देता हूँ, जो उससे ये सोचेंगे बर्निंग मोड ही है। अब देखिए सबसे नीचे का ये पावर वाला बटन है, ठीक है। मैं इस बटन को तीन चार सेकंड तक दबा के रखता हूँ। वैसे तो कोई तीन चार सेकंड में भी होता है, कोई चार पाँच सेकंड में, कोई दस सेकंड में भी। तो मैं आपको दबा के रखूँगा, आपका मन का डाउट क्लियर होना चाहिए सभी का, भाई किसी के मन में ना रह जाए डाउट। तो मैंने दबाया, देखिए दबाया, और देखिए वहाँ पे देख लीजिएगा आप जो साइड में इंडिकेटर है इसमें जो ऑन ऑफ का है वो भी काफ़ी ज़्यादा ब्लिंकिंग कर रहा है, क्योंकि वहाँ पे बटन प्रेस है रेगुलर, देख सकते हो। देखिए अभी भी वही प्रॉब्लम। अगर ये बर्निंग मोड होता तो दोस्तों इसमें हमारा अब तक led tv बंद होके ऑन होता और अपना जो भी लोगो वगैरह वो आके चल जाता। देखिए अभी भी टीवी वहीं पे रुका हुआ है, वाइट वगैरह वाइट आ रहा है, कलर आ रहे हैं, देख लीजिए अच्छे से, देखिए अच्छे से, कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए माइंड में।
देखिए काफ़ी समय हो गया, तो बर्निंग मोड ही हमारा क्लियर है कि मतलब बर्निंग मोड में नहीं है दिक्कत। तो अब हमें इसे एलईडी टीवी को खोल के देखना पड़ेगा, इसमें ऐसी क्या समस्या है। मैं कैमरे को सेट करता हूँ, मैं इसे खोल के जल्दी से आपको दिखा दूँ। आपका समय बिल्कुल भी वेस्ट हम नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये समस्या काफ़ी पहले भी आई थी बहुत सारी, जो उस समय पे मुझे इस चीज़ का नहीं पता था कि अपने दर्शकों को भी सिखाना है, जो बताना है। तो हमने भी पहले भी रिपेयर किए थे ऐसी। तो मैं आपको बताऊंगा ये फॉल्ट किस वजह से आता है। एक छोटा सा फॉल्ट होता है, उसकी वजह से समस्या आती है। घबराइएगा नहीं, हो जाएगा। इसमें कोई आपका चार्ज भी नहीं लगने का। भाई हम तो अपना सर्विस चार्ज लेंगे, अगर आप कोई मैकेनिक या थोड़ा मोटा काम जानते हो तो आप घर पे इसे कर सकते हो, बहुत आसानी से हो जाएगा। मैं आपको बताऊँगा। तो मैं जल्दी से इसके पेज खोल लेता हूँ, इसके पैनल को भी खोल लेता हूँ। ये सत्रह अट्ठारह इंच की एलईडी होती है छोटी, ये LCD होती है। LCD LCD LED में भी डिफरेंस है, वो मैं वीडियो बना दूंगा, अगर आपको चाहिए तो बता देना कमेंट बॉक्स में, बना दूंगा। मैं इसको खोल लेता हूँ। ये असेंबल की हुई होती है, काफ़ी सही है ये भी अपने आप में, मतलब जिस जिस हिसाब का प्राइस रेंज है उस हिसाब सही है। तो ये इससे ऊपर दोस्तों नहीं उठ पा रही है क्योंकि यहाँ पे एल जो लगा हुआ है वो काफ़ी छोटा दिया गया है, वो भी उसके हिसाब से ठीक है, आगे से खुलता है। मैं अभी आपको दिखा दूंगा। तो मैं इसमें क्या करूँगा, पहले एल वी डी एस कनेक्टर को बाहर निकालूंगा और जो है बैकलाइट के इन्हें भी निकाल लेता हूँ, ये बैकलाइट के निकालता हूँ पहले, फिर L V D S connector निकालूंगा। हमें एक चीज़ क्लियर करनी है, हमारे पास सेम ऐसा ही एक बोर्ड है जो नया है, ओके पास है, मतलब क्लियर है। तो मैं ज़रा एक बार उसको लगा के देख लेता हूँ, वो फ्लैश है ऑलरेडी। तो अगर उससे भी समस्या है तो, तो हमारे पैनल की समस्या है। बोर्ड अगर नहीं है तो मैं वो भी तरीका बता दूंगा तो कैसे चेक करना है। तो पहले आप देख लीजिए जिसके पास बोर्ड है उसके लिए, जिस पे बोर्ड नहीं है उसके लिए भी मैं भी बताता हूँ। जिस पे बोर्ड है वो लगा के देख लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों जो इसका एल वी डी एस है वो तो सेम है, पर लेकिन जो सप्लाई का है वो थोड़ा जी चेंज कर रखी है, मैं इसकी सीधी कर लेता हूँ, मैं फिर आपको दिखा दूँ। अगर दोस्तों आपके पास बोर्ड नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें जो पावर सप्लाई जाती है हमारी किसके लिए, पैनल के लिए, वो वोल्टेज चेक करनी है आपको। पाँच वोल्ट है या बारह वोल्ट है, तो दोस्तों जाते हैं पाँच वोल्ट मिलते हैं छोटे वाले, तो पाँच वोल्ट चेक करनी है। अगर वो ठीक है तो एल वी डी एस को साफ़ करके देखना है उसके बाद, ठीक है। अगर आपकी स्टैंड बाय से लीज होने के बाद में पाँच वोल्ट आ रही हैं तो समझ जाइए कार्ड हमारा करीब करीब ठीक है। तो मैं यहाँ पे दोस्तों देखिए इस कार्ड पे लगा दिया है हमने, ये सप्लाई वाला लगा दिया, ठीक है। और हम इसके स्पीकर वगैरह के ओर लगा देते हैं टेस्टिंग के लिए। दोस्तों मैंने बता दिया जिसके पास ये कार्ड नहीं है उसके लिए भी, और जिसके पास ये कार्ड है उसके लिए भी। कार्ड से तो सीधी सी बात है, आप यूनिवर्सल लगा के देख सकते हो। और सप्लाई सेम टू सेम इसी से दे दीजिए। अगर पिन आउट्स अलग हैं तो दोस्तों वहाँ पे आप नीचे से देख लीजिए सप्लाई की वोल्टेज कितनी कितनी आ रही है। तो हम इसी को लगा के एक बार चेक करते हैं। बैकलाइट लगाई, और इसको ऑन करते हैं, स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं, स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं इसको, ज़रा देखते हैं। तो अभी वाइट आई थी, देखिए वाइट अभी ऐसी ब्लिंकिंग सी कर रहा है। और देखिए कलर भी सेम ऐसे ही आ रहे हैं जैसे आपने देखे अभी। देखिए मतलब सेम प्रॉब्लम वही है जो हमारी पहले प्रॉब्लम आ रही थी। इसका मतलब क्या है कि हमारा मदरबोर्ड ठीक है, हमारा एलईडी जो वो सॉरी है एलसीडी जो डिस्प्ले है इसी में ही हमारी समस्या है। अब इसमें दोस्तों ऐसी क्या समस्या है मैं बताता हूँ आपको। छोटा सा काम करना है, घबराइएगा मत, मैं आपको बताना चाहता हूँ, पहले मेरी बात पे ध्यान देना। अब इसमें होता क्या है दोस्तों, अगर हमारे सिर्फ सिग्नल जाते हैं और अदर हमारी कोई भी वोल्टेज या गाम, गामा सिग्नल या कोई भी एल वी डी एस के कनेक्शन दिक्कत होती है तो उस वजह से ऐसी समस्या आती है। वो कब आती है, या तो डस्ट वगैरह जाने से एल वी डी एस में, या एल वी डी एस का कनेक्टर फेल हो जाने से, या कनेक्टर अच्छे से ना लग पाने से, पर लेकिन वो सब लगा हुआ है। अब हमें करना क्या है, इसको पहले मैं इसी बोर्ड को हटा लेता हूँ यहाँ से, इसी बोर्ड पे चलाएंगे जो इसमें बोर्ड लगा हुआ है इसी को ठीक करेंगे और मैं आपको बताऊंगा आपको कैसे कैसे क्या करना है। जब इसमें हमारी V G H, V, V G L ये सब वोल्टेज में मिसिंग या दिक्कत आने लगती है, या फिर एल वी डी एस की कोई और वोल्टेज वीक होने लगती है, या इसमें कार्बन आ जाता है, उस वजह से ये समस्या ऐसी करता है। तो मैं अभी कैमरा हटा के आपको बिल्कुल पास ला के इस पैनल को रिपेयर करके बताता हूँ इसमें ऐसा क्या फॉल्ट आता है। तो मैं अभी कैमरे को इसके पास लेके जाता हूँ, अभी आपको बिल्कुल रियल दिखाता हूँ जो भी है। तो मैं देखिए कैमरा इसके पास लेकर आया हूँ। अब इसको क्या करूँगा, इस पैनल को जिस पैनल में हमारी प्रॉब्लम है इस पैनल को हम अलग करेंगे बिल्कुल यहाँ से, और ये जो नीचे का एरिया है उसे अलग कर देंगे। अभी देखना अभी हम क्या करेंगे, छोटा सा काम करना है, कुछ नहीं। देखिए इस पैनल को उल्टा कर लेते हैं हम। मेरी दुकान में एक, एक ही ऐसा पैनल है ये जो इतना छोटा है, वरना सब बड़े बड़े हैं काफ़ी सारे। तो इसको हमने रखा है यहाँ। अब मैं कैमरे को सेट कर दूँ, आपको बता दूँ क्या करना है। देखिए एल वी डी एस कनेक्टर को एल सी डी की तरफ से निकालना है, ठीक है। इसको अच्छे से निकालना है हमें। इसमें पहले तो धूल गंदगी जम रही है, इसको साफ़ कर लेते हैं थोड़ा सा। तो हमें यहाँ पे एल वी डी एस कनेक्टर को निकाल लेना है। एल वी डी एस कनेक्टर को निकालने से पहले जो भी इसके, इसको फ्री कर लेना है। कहीं पे अडानो, जैसे यहाँ पे एक टेप लगी हुई है, अच्छी बात है उन्होंने लगा रखी है, नहीं तो हिल जुला के इधर लोकेशन चेंज करने में भी हमारे यहाँ से समस्या बन जाती है।
तो दोस्तों जब हमारी इस तरह की समस्या आती है तो उसमें हमें क्या करना होता है, एलवीडीएस को साफ़ करना होता है या एलवीडीएस को चेंज करना होता है। अगर इससे भी हमारी समस्या समाधान नहीं होता तो थिनर से ब्रश लेकर के इसके कनेक्टर को साफ़ करना होता है जहाँ एलवीडीएस लगा हुआ है। और जो इसमें हमारी कॉफ के ऊपर की तरफ जो आईसी लगी होती हैं, टिकॉन सिस्टम जो होता है, वैसे तो स्केल बोर्ड होता है पर टिकॉन सिस्टम बोलते हैं उसको, अगर उसको साफ़ करना होता है अच्छे से और हमारी प्रॉब्लम का समाधान हो जाता है। और जो यहाँ पे मैं एलवीडीएस को साफ़ कर रहा हूँ, इसको इसी तरह से साफ़ करना आपको, जिधर की तरफ पिन है वे पिन आपको अच्छे से साफ़ करनी है और इतने आराम से करनी है जिससे कि कोई पिन टूटे ना। क्योंकि दोस्तों अगर इस तरह की समस्या है, एक इसमें हमारी आईसी होती है, चिप आईसी इसी पैनल में, अगर उसको हमारी वोल्टेज प्रॉपर नहीं मिल पाती है सभी, तो वो क्या करती है, अपने इस तरह से कलर चेंज करने लगती है। और आप सोचोगे कि ये बर्निंग मोड है, तो दोस्तों ये बर्निंग मोड नहीं है। बर्निंग मोड में मैंने पहले ही बताया था सिंगल सिंगल कलर आते हैं, उसमें तीन चार कलर एक साथ नहीं आते हैं। तो हमारा एलवीडी दोनों तरफ से अच्छे से साफ़ करेंगे हम, ठीक है। काफ़ी से दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, काफ़ी दिक्कत जो led tv में आती है या एयर कंडीशनर में आती है, वो प्रॉब्लम आती है हमारी ज़्यादातर जहाँ पर नाला होता है, गंदा नाला जो होता है, काफ़ी काफ़ी बड़ी बड़ी नाली या फैक्ट्रियाँ होती हैं उनके पास जो लगे होते हैं, वहाँ पे ज़्यादा समस्या वो तो क्यों आती है वो मैं बता दूँगा आपको, क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा गंदगी वाष्प से बन के मतलब जो हमारी हवा के थ्रू उसमें आती है और जो है कॉपर को गला देती है, तो इस वजह से हमारी प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा बनती है। तो जल्दी से मैं दोस्तों इसको लगा के दिखा देता हूँ आपको, फिर मैं आपको दिखा दूँगा क्या समस्या थी इसमें से। तो एलवीडीएस को सेम ऐसे ही कनेक्ट कर देंगे हम, ठीक है। और एक चीज़ याद रखना है, जिधर से सप्लाई का पॉइंट है उधर की सप्लाई देना है, वहाँ पे एक डॉट लगा होता है, ठीक है। एलवीडीएस उल्टा ना लगा दें कभी भी, मैंने सेपरेट वीडियो बना रखी है इस पर, उल्टा सीधा किसे पैसे पता लगे कि आपका एलवीडीएस उल्टा है या सीधा है। तो एलवीडीएस लगा दिया हमने, अब हमें बैकलाइट लगानी है इसकी, क्योंकि एलवीडीएस का कनेक्शन थोड़ा सा छोटा है, अगर बैकलाइट लगाएंगे तो दोस्तों एलवीडीएस हमारा खिंच जाएगा थोड़ा सा, तो हम इसे लगा दे हैं और मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि ये काम करता है या नहीं। अगर काम नहीं करता फिर भी आगे, आगे का सॉल्यूशन है, क्योंकि दोस्तों सॉल्यूशन पूरा मिलेगा आपको। हम जब कोई led tv या कुछ भी खोलते हैं, चाहे उसमें एक रेजिस्टेंस का फॉल्ट हो, चाहे पूरे बोर्ड का फॉल्ट हो, चाहे कुछ रिपेयर करना हो, वो एक दिखाते हैं। तो ऑन किया, स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं और फिर ज़रा चेक करते हैं। तो दोस्तों देखिए आपके सामने यूनिवर्सल लिखा आ चुका है, इसमें स्टैंड बाय से रिलीज़ हो चुका है, काफ़ी अच्छा चल रहा है, देखिए बेहतरीन तरह से देख लीजिए।
देखिए दोस्तों नो सिग्नल इसमें आ चुका है। आपके सामने दोस्तों वही एलईडी टीवी है, सब कुछ वही है, हमने आपको करके दिखा दिया। इसमें सिर्फ यही समस्या आती है, बंद करके देखिए यहाँ पे बहुत बढ़िया नेचुरल है सब कुछ, और आपके सामने वही बोर्ड है दोस्तों, देख लीजिएगा, वही एल वी डी एस है, सिर्फ एक सफाई से। दोस्तों आप करके देखना, यकीन मानो करके देखना, निगेटिव कमेंट मत करना कि ऐसे नहीं होगा, होगा। देखिए दोस्तों मैं बंद करके चला के दिखाता हूँ आपको, सिर्फ वही बोर्ड है। होगा दोस्तों हंड्रेड वन परसेंट होगा इस, अगर इस समस्या की ये समस्या आती है, वरना एल वी डी चेंज कर देना ज़रूर हो जाएगा। तो I hope मेरे भाई आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों शेयर करना। आज के इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।